Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक मेकओवर, एक किचन का मेकओवर जो कि बहुत छोटा किचन है और हमने काफ़ी सारे DIYs यूज़ किए हैं इस मेकओवर में, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहते थे। और अगर आप भी ऐसे ही कुछ मेकओवर करना चाहते हैं अपनी किचन का, और ख़ास कर अगर आपका किचन छोटा है तो आप उसको कैसे सजा सकते हैं, उन सब चीज़ों का आइडिया आपको इस वीडियो में ज़रूर मिलेगा। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। और जो भी DIYs हमने किए हैं ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है और यूज़फुल भी है। तो सब कुछ हमने किचन में यूज़ किया है, चलिए देखते हैं। और अगर पसंद आएगा वीडियो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करें। सबसे पहले हम आपको बिफोर लुक दिखा रहे हैं। ये देखिए आप, किचन कुछ इस तरह से अभी दिखता है, जिसमें मतलब कहीं से कुछ भी ऑर्गेनाइज नहीं है, क्योंकि किचन ही इतना छोटा है कि जो चीज़ जहाँ मिली वहीं पे रख दी गई है। तो इस हिसाब से ये किचन का इस वक्त स्टेटस है। तो अभी हम सबसे पहले सब कुछ हटाएंगे, जैसे कि काउंटर टॉप को सबसे पहले हम खाली करेंगे। कम्प्लीटली सब कुछ क्लियर करने के बाद हम अपने हिसाब से सेट करना शुरू करेंगे। इस वीडियो में हमने आठ DIYs बनाए हैं और I am sure आपके लिए भी हेल्पफुल रहेगा। बहुत कम खर्चे में सब कुछ किया है हमने, तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं ऐसा कुछ। तो ये देखिए, फ़िलहाल हम हटा रहे हैं सब कुछ। ऊपर शेल्फ्स हैं, सिर्फ दो शेल्फ दिया गया है जिस पे सारे जो भी कंटेनर्स हैं वो सब रखे हुए हैं, और जो बचे कंटेनर्स थे वो काउंटर के ऊपर रखे हुए थे। तो इस वजह से काउंटर काफ़ी भरा सा लग रहा था। तो इस जगह को मेरे को थोड़ा सा स्पेस देना है, जिससे थोड़ी सी आराम से मतलब देखने में भी सुंदर लगे और स्पेशियस भी हो जाए, ताकि कोई भी चीज़ रख के आप कुछ भी करना चाहें तो बहुत आराम से कर पाएँ। सबसे पहले हम वॉलपेपर लगा रहे हैं, इसलिए कि मेरा मानना है छोटे किचन में अगर ब्लैक काउंटर होता है तो किचन काफ़ी डल लगता है और छोटा भी लगता है। तो थोड़ी ब्राइटनेस देने के लिए हमने कुछ इस तरह से वॉलपेपर यूज़ किया है। कम पड़ गया था तो एक और वॉलपेपर भी यूज़ किया। तो चलिए अब DIY करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक ट्रे लिया, ये ट्रे टूटा हुआ था और इसके साइड टूट गए थे, तो उसको हमने पहले जोड़ा और उसके बाद इसका बेस वाइट किया और डेकोपैच नैपकिन यूज़ किया है इसके ऊपर हमने। और इसको हमने बस फ्लावर्स फ्लावर्स काट लिए हैं ताकि थोड़ा सा नेचुरल लुक आए ट्रे के ऊपर।
और ये प्रिंट इसके ऊपर लगाने की वजह ये है कि ये जो जिस कॉर्नर में हम लगा रहे हैं वहाँ पे ही ट्रे टूटा था, तो थोड़ा सा निशान दिख रहा था, उसको कवर अप करने के लिए हमने किया है ऐसा। इसके बाद हमने वाइट बेस कलर थोड़ा सा फिर से किया ताकि थोड़ी और ब्राइट लगे ट्रे, क्योंकि इसके ऊपर हम येलो यूज़ करने वाले हैं। येलो हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं क्योंकि किचन में मतलब ब्राइटनेस दे देता है एक येलो कलर या फिर कुछ ऐसे लाइट ब्राइट कलर्स, तो इसलिए हमने ये कुछ इस तरह से बनाया है। और सेकेंड DIY होगा मेरा Oil dispenser, जो कि हम अगेन ट्रे के ऊपर यूज़ करना चाहते हैं। तो यहाँ पे दो बॉटल्स पड़े हुए थे और इन दो बॉटल्स के साथ हमने ऑयल ऑयल dispenser बनाया है। तो पहले हमने वाइट बेस कर दिया इसका, एक कोट कर दिया, उसके ऊपर हमने फिर से येलो ही यूज़ किया है। कलर बॉटल का ग्रीन था, अदरवाइज़ हम इसको नहीं कलर करते, लेकिन ग्रीन था इसलिए हमने पूरा कवर किया इसको। और ब्लैक पेंट यूज़ करके एक स्टिकर का लुक दिया है। थर्ड DIY है एक स्पैचुला होल्डर बनाना चाहते हैं हम, या तो इसमें फ्लावर्स भी रख सकते हैं या फिर स्पैचुलास। तो इसके लिए हमने ये रसगुल्ला का डब्बा लिया है और इसके अलावा हमने यहाँ पे यूज़ किया है जो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मोल्डेड क्ले आता है वो यूज़ किया है। और बस रैंडमली जो डिज़ाइन मेरे को समझ में आ रहा है वैसा ही हम बना रहे हैं। तो यहाँ पे दो लेयर हमने कुछ इस तरह से लेके इसको ट्विस्ट ट्विस्ट किया और एक डिज़ाइन बन गया। तो इसी को हमने यूज़ किया है उस कंटेनर के ऊपर सारा लगा के। फिर हमने ऊपर थोड़े बहुत रोप यूज़ किया और अगेन हम इसको कलर करने वाले हैं ऑरेंज कलर, जिससे थोड़ी सी ब्राइट लगे, मतलब जो भी चीज़ें रखी हो ना वो हाईलाइट हो, तो इसलिए हमने इसको ऑरेंज कलर से कलर किया है। ऑल ओवर लुक बहुत प्यारा आया था इसका। तो अब जो फोर्थ DIY हम करने वाले हैं ये एक पैन के ऊपर कर रहे हैं जो कि ख़राब हो चुका है। वैसे हम अंदर की तरफ इसको वाइट कोट कर रहे हैं, इसको हमने आगे की तरफ से भी पहले किया, आई I mean इस तरफ से पहले ग्रीन कर दिया था, लेकिन वो मेरे को कुछ अच्छा नहीं लगा, डल ग्रीन हो गया था। तो इसलिए हमने इसको पीछे पेंट करके फिर पीछे सारी डिज़ाइन की है और हमने कॉम्बिनेशन इसका ब्लू एंड वाइट में रखा है। और जो डेको पैच नैपकिन हमने यहाँ पे यूज़ किया है वो भी साथ में ही मंगाया था। तो यहाँ पे हम येलो जो फ्लावर्स दिखाए थे, ये फ्लावर वाला नैपकिन था, उसी के साथ ही आया था। तो इसी में से हम एक निकाल के इसके ऊपर यूज़ करने वाले हैं, जो कि है टी टाइम, और उसके ऊपर थोड़े cups and saucer and jugs बने हुए हैं, तो इसको हम यूज़ करने वाले हैं। वैसे ये नैपकिन्स यूज़ करना बहुत सिंपल है और बहुत ज़्यादा ना प्यारा सा नेचुरल सा लुक आता है, जैसे लगता है हाथ से ड्रॉ किया हुआ है कुछ ऐसे ही। क्योंकि मेरे बच्चे मेरे आसपास बैठे हैं, बोल रहे हैं मम्मा बिल्कुल नहीं लग रहा कि मतलब आ, ये आपने स्टिकर लगाया है, ऐसा लग रहा है कि आपने ही पेंट किया है। तो इतना ज़्यादा नेचुरल लुक दे देता है ये। तो अगर आप भी कुछ ऐसा मतलब सिंपल DIY में ये सब यूज़ कर लेंगे तो बहुत प्यारा सा लुक भी आ जाएगा और आपके पैसे भी बहुत कम खर्च होंगे। तो ये देखिए इसका फाइनल कुछ इस तरह से हुआ जो स्टिकर्स लगाने के बाद। फिर बाकी हमने थोड़े बहुत blue colours, blue acrylic colour add किया है। जो भी हमने कलर्स ऐड यूज़ किए हैं इस वीडियो में सारे एक्रेलिक कलर्स हैं। तो ये भी एक ऐसा DIY है जो कि बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट से बना है। ये पैन ऐसे हालत में था कि इसको बस फेंकना ही था, क्योंकि हैंडल भी हिल रहा था और एकदम जल चुका था, तो ये किसी काम का नहीं था। तो ये अब ऐसा हो गया है कि बहुत ही अच्छा सा वॉल डेकोर बन गया है। फाइनल लुक आपको देखने को मिलेगा आगे। तो चलिए अब हम करते हैं फिफ्थ DIY. और ये आ, एक डिस्पोज़ल जो कंटेनर होता है जिसमें खाना आता है बाहर से, ये वो कंटेनर है जिसको हम टू पीसेस में कर रहे हैं। वैसे इसको हमने बनाया किसी और पर्पस से था, लेकिन फिर ये किसी और चीज़ में यूज़ हो गया। आ, अगर मेरे को फ्लावर वाजी बनाना होता तो हम शायद इसको काटते नहीं, लेकिन ये मेरे को कहीं पे स्टिक करना था। आई I mean mean, वो पैन जो हमने कलर किया था उस पर लगाना था, तो इस वजह से हमने इसको काट दिया था। लेकिन फिर थोड़ा सा मेरा प्लान चेंज हो गया तो उसको हमने कुछ और बना दिया और ये फिर फ्लावर वाज रह गया, लेकिन कटा हुआ था, तो फिर भी हमने इसको भी अच्छे से यूज़ कर लिया है एक जगह। तो ये देखिए, ये यहाँ पे हमने थोड़े बहुत पॉप्सिकल स्टिक्स यूज़ किए हैं और नीचे से इसको कवर किया है कार्डबोर्ड पीस से, और बस ये बन गया एक बहुत ही प्यारा सा फ्लावर वाज। अगर आपको कोई भी DIY पसंद आ रहा हो इसमें से तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो अब देखते हैं सिक्स्थ DIY, और इसमें हम एक और ट्रे बना रहे हैं जो कि कम्प्लीटली वेस्ट मटेरियल से है। ये है एक कार्डबोर्ड बॉक्स का ऊपर का लिड था जिसको थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए चारों तरफ से हमने एक एक पीस और लगा दिया और बीच में भी एक पीस लगाया है। इसके बाद हम इसके ऊपर सारे टिश्यूज़ लगा रहे हैं, वो इसलिए कि पेंटिंग करने में थोड़ी सी इजी हो जाए, क्योंकि डायरेक्ट अगर हम पेंट करेंगे तो वो जो कार्डबोर्ड है वो थोड़ा अकड़ सा जाएगा। तो इस वजह से हम पहले इसमें आ, मतलब टिश्यू पेपर से हमने जो चिपकाने के लिए हमने यूज़ किया है वो है फेविकॉल और थोड़ा सा पानी मिक्स करके हमने यहाँ पे यूज़ किया है। तो ऑल ओवर हम इसको कुछ इस तरह से ही कवर करेंगे। और उसके बाद मेरे को याद आया कि इसके जो एजेस हैं इसमें हम मास्किंग टेप लगा देंगे तो थोड़ी सी और आ, मतलब सफाई आ जाएगी, जो थोड़ा बहुत ऊंचा नीचा है वो भी क्लियर हो जाएगा। तो इस वजह से हमने तीन और साइड में मास्किंग टेप यूज़ किया और इसको अच्छे से करके फिर ड्राई कर लिया। और ये पेपर हमने स्टेशन स्टेशनरी शॉप से ख़रीदा था जो कि सिर्फ टेन रुपीज़ का है। और इसी के आ, मतलब थोड़े से कॉम्बिनेशन में हम इसको ट्रे को बनाने वाले हैं। तो साइड में जो कलर करेंगे वो हम करेंगे कुछ इस तरह के कलर से ही, जिससे थोड़ा सा मतलब लुक अच्छा आए, सेम सेम कलर हो। पेपर थोड़ा कम पड़ गया था इसलिए साइड में एक छोटा पीस लगाना पड़ा। और ये एक्रेलिक कलर हम यूज़ कर सारे DIY का जो फाइनल लुक है वो आपको लास्ट में देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं अब अगला DIY. तो यहाँ पे हम बनाने वाले हैं एक कॉर्नर रैक और ये मेरा मोस्ट फेवरेट DIY था आज के वीडियो का। और ये देखिए इसको हमने एक प्लेट लिया और इस तरह से काटा और सिक्स पीसेस इसलिए किए हैं कि ये मेरे को दो दो करके जोड़ने हैं थोड़ा सा ड्यूरेबिलिटी बढ़ाने के लिए इनकी, क्योंकि ये कार्डबोर्ड है तो हो सकता है थोड़े दिन में ख़राब हो जाए, इसलिए हमने थोड़ा सा उसको स्ट्रॉन्ग किया। और यहाँ पे हमने एक रोल लिया है जो कि इसमें मेरे मेरे मतलब amazon से हमने मंगाया था एक स्टेंसिल्स, वो आया था तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग था, तो उसी को हमने यूज़ किया है। तो ये देखिए दो दो एक साथ जोड़ेंगे हम ताकि ये थोड़ी और स्ट्रॉन्ग हो जाए। वैसे कार्डबोर्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमने दो दो पीस एक साथ जोड़ दिया है। और इसके बाद इसके भी साइड में हम यूज़ करेंगे जो टिश्यू पेपर है वो थोड़ी सी साइड में लगा लेंगे ताकि थोड़ी और अच्छी फिनिशिंग आ जाए इसकी। उसके बाद हमने यूज़ किया एक वॉलपेपर। ये देखिए ये वुडन फिनिश का वॉलपेपर हमने मंगाया था, ये टेन टेन रुपीज़ का था, स्टेशनरी शॉप से लिया था। वही उसी से हमने सारे सर्कल्स कवर कर लिए, मतलब तीन सर्कल्स कवर कर लिए। और इसमें हमने कुछ इस तरह का लाइट कलर लगाया, मतलब जो बीच का जो पाइप सा था ना उसको हमने थोड़ी लाइट कलर यूज़ की है। और इसके साइड में जो था वो ब्राउन कलर कर लिया राउंड में। तो ये देखिए कुछ इस तरह का आया इसका फाइनल लुक। अब इसको बस असेंबल करना है। तो ये देखिए ग्लू गन यूज़ कर रहे हैं हम ताकि काफ़ी स्ट्रॉन्गली ये अटैच हो जाएगा इसके साथ। तो यहाँ पे हमने ग्लू गन लगा यूज़ करके इसको चिपका लिया अच्छे से। ये थ्री टायर रैक बन जाएगा जिससे आप काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, चलिए अब देख लेते हैं लास्ट DIY, और ये भी मेरा फेवरेट है इसलिए कि बिना खर्चे के ही हो जाता है। तो यहाँ पे हमने प्रिंट आउट्स लिए थे जो कि पिंटरेस्ट से हमने कुछ डाउनलोड किए थे, तीन पिक्चर प्रिंट आउट लेके उसको हमने एक कार्डबोर्ड पे चिपकाया है। और इसका बॉर्डर हमने सेम कलर से दिया है, जिस कलर का ड्राइंग है इसमें उसी कलर से का बॉर्डर कर दिया हमने। अगेन जो कलर एक्रेलिक कलर ही यूज़ किया है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता देख के कि ये फ्रेम नहीं है, इसको बस ऐसे ही हमने बनाया है। तो वैसे आप A four sheet normal paper में प्रिंट ले सकते हैं, इसको हमने पहले भी एक बार बनाया है, वो भी अच्छा लगता है, लेकिन ये वाला पेपर थोड़ी सी इसकी क्वालिटी अच्छी है और हमने यूज़ कर लिया। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपना जो मेकओवर का लास्ट स्टेप है, जो कि है ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ देखिए जो भी वॉलपेपर थोड़ा-थोड़ा बचा था उसको हम इस शेल्फ़ पे यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि और कुछ भी नहीं था कुछ ऐसा जो कि शेल्फ़ को कवर किया जा सके। तो थोड़ा सा जो बच गया था वॉलपेपर उसको हमने यहाँ पे लगा लिया और अच्छा लग रहा था, मतलब ना से तो बहुत अच्छा लग रहा था कि कुछ नहीं है, ब्लैक लग रहा है, उससे तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो इसको हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया। और इसके बाद डाला इसके ऊपर न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर से कवर कर दिया ताकि थोड़ी सी सफाई क्लीन रहे। और बाकी कंटेनर्स वो सब हमने यहाँ पे लगा दिया। जैसा कि हमने आपको बताया किचन में जो भी चीज़ें थी सब वही थी, बिल्कुल भी हमने चेंज नहीं की, मतलब कोई चीज़ निकाला नहीं, कोई चीज़ हटाया नहीं, क्योंकि सब काम की थी। बस ये किया हमने कि जो खाली कंटेनर्स थे, काफ़ी सारे ऐसे कंटेनर्स जिसमें बहुत थोड़ी-थोड़ी चीज़ें थी, तो उसको हमने चेंज कर दिया ताकि थोड़ा और स्पेस बन गया यहाँ पे, मतलब उन कंटेनर्स को हटाया और साइज़ वाइज सारे कंटेनर्स को हमने ऑर्गेनाइज़ कर दिया। और ये है वो रैक जो कि मेरा फेवरेट है और इतना स्ट्रॉन्ग है ना, मतलब बहुत अच्छा है। इस पे आप हाफ़ के जी के कंटेनर्स आराम से रख सकते हैं। ये ऊपर जो स्पाइस रैक हम रख रहे हैं काफ़ी भारी है, इसे हम इसको ऊपर रख रहे हैं ताकि थोड़ी सी और इस मतलब स्टडी हो जाए, स्टेबल रहेगा ये। और छोटे-छोटे जार्स हमने यूज़ किए। ये डी मार्ट के जार्स हैं जो कि ट्रिप डबल नाइन में आपको तीन मिलता है, मतलब हंड्रेड रुपीज़ में तीन। यहाँ पे छोटा सा एक फ्लावर पॉट लगा दिया जो कि आर्टिफिशियल है। और ये ट्रे जो है DIY, और इस पे हम यूज़ कर रहे हैं Oil dispenser. और ये लिड्स हमने amazon से मंगाया है, सेट ऑफ थ्री, ये अराउंड वन ट्वेंटी का था। तो बहुत ही अच्छा जुगाड़ था ये Oil dispenser, काफ़ी अच्छे से बन गया। तो यहाँ पे दो जार्स इस तरह के रख दिए डिस्पेंसर्स, और छोटे-छोटे जार हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, जो कि ये फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये आ, मतलब रिलायंस स्मार्ट से लिया हुआ है और ये फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ का सिर्फ। और ये जो स्टैंड है ये मीशो से मंगाया हुआ है, जो कि इसकी प्राइस है टू सेवेंटी। और इस पर हमने जो कंटेनर यूज़ किया है टी एंड शुगर का, ये ये कंटेनर्स भी नाइन्टी नाइन के ही थे। और इसके नीचे हमने जो टी कप्स हैं वो यूज़ किया है। और बहुत स्पेस छोड़ना चाहते हैं हम, ऑल ओवर मेरा मोटो यही है कि स्पेस होना चाहिए इस रैक के ऊपर। तो यहाँ पे हमने अपना DIY tray use किया है और ये प्यारा सा ऑरेंज कलर में एक कटलरी होल्डर, जिसको मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी था, बहुत सारी चीज़ें आ गई इसमें, तो ये कुछ इस तरह से रख दिया हमने। और जो थोड़ा छोटा सा फ्लावर पॉट बनाया था ये देखिए, इसके अंदर हम भी एक आर्टिफिशियल प्लांट रख के यहाँ पे यूज़ किया है। और ये है मोटर एंड पेस्टल। और इसके बाद जो कॉर्नर है वहाँ पे मिक्सर रख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो कनेक्शन है यहाँ पे आराम से लग जाएगा। तो ये कुछ इस तरह से यूज़ किया। और नीचे का हमने ऑर्गेनाइज़ कर दिया, लेकिन वो हमने नहीं दिखाया क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, लेकिन ऑर्गेनाइज कर दिया था हमने। और वहाँ पे हमने जो कंटेनर्स पिंक वाले रखे हैं ना, वो टू नाइन्टी नाइन का है, वो भी रिलायंस स्मार्ट का है। और ये जो है सोप होल्डर, ये हमने मीशो से मंगाया है वन फिफ्टी या वन फोर्टी का था, हाँ वन फोर्टी का था। ये एडहेसिव हुक के साथ आता है और बहुत ही अच्छा लगा मेरे को, इसका क्वालिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। ये जो भी चीज़ें हमने मीशो से ली हैं, इनकी जो लिंक है वो हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर लीजिएगा। तो ये भी बहुत प्यारा लग रहा है। पहले सोप विंडो पे रखा था, अब हमने इसको यहाँ पे रख दिया और विंडो को कम्प्लीटली क्लियर करके यहाँ पे छोटे-छोटे पॉट्स लगा दिए। और ये है एक जो पैन आपने देखा था, उसको हमने नेक्स्ट वॉल में लगा दिया, यहाँ पे खाली रखा है। और गैस स्टव के ऊपर हम ये यूज़ कर रहे हैं जो कि ये प्रिंट किया था। तो क्योंकि ये जो टाइल है ऑलरेडी प्रिंटेड है, इसलिए हमने बहुत कम चीज़ें यूज़ किया यहाँ पे। तो बस ये दो यूज़ किया है और बहुत ही सुंदर लग रहा था, काफ़ी अच्छा कोट लिखा था, किचन कोट इसके ऊपर, तो बहुत सुंदर लग रहा था। अब आप इंजॉय करिए किचन का फाइनल लुक। तो बस ये था मेरा आज का makeover video. I hope आपको पसंद आया होगा आज का kitchen makeover और हेल्पफुल भी रहा होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching my video. Bye bye.